एक टॉक अड़ के एच रेविस पर आप सभी का स्वागत हैं आज हम कुलाची हंसाज मॉडल स्कूल है आज़ी तक्षा के बंचों ने चरितर निर्मान शिविर में छब्व भूशा प्रदियोगिता हुई तो आएए इस प्रदियोगिता की एक जलत फिर से देख़े नमस्क सब्सक्राइब करते हैं तो चलिए अब आरत करते हैं चल्व भूशा प्रदियोगिता के साथ स्वेव एंकार बना जी की वित्यों का तारण दशानन और लगत्रपती के नाम से जाने गए रावन जी हाँ दोस्तों मैं बात दो रहा हूं एक उश्र राज्वित के माया वीं जान दार रावन की अब बुलातें रख्षा 8 के छात रादम को जो रावन का नियों ना था रावन का रामत करने वाले राम और लक्षमन कहीं तुशाच मैं इसका प्रजिशोर तूंगा यह राक्षर रामर की तावा अरण कर राम को अपने चुमने के लिए विवाश कर द अरी अरी इतना है था रभू को ने रीत से दा चली आई जाने चाई परेवचन न जाई राम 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 सिया राम जब जब पाप और अहिंकार बढ़ता गया तब दब उसका नाश करने वाले नी पैदा हुए तो आईए अमद्रित करते हैं आठवी एच के छाथ रुकिश अर्जमानी को जो राम का पाद्र निभार है मेरे पिता ने बच्वां के खाते लिए अपने प्रयांट याग दिये मैं अपने दिये वे वच्चन को निभाने के लिए सदे अतत्पर रहता हूं मेरे चरित्र में एक पती बेटा और पिता के समाज के सामने आया है मेरा नाम मर्यादा पुर्श और ग्राम इसलिए क्यों कि मैं सदे मर्यादा में रहता हूं वाँ क्या उच्विचार है देख़ए कि आज़ी संतान कवर्कर समाग करना जहां वंच निर्दई क्रूर यदुवंशी मतूरों का लाजा का कंस उब्रसे और पदमत्ति के पुद्रकर्श का पाद विभाने आ रहे है आज़ीडी के जात्रचिरा मुझे आस्तकाई को राजित नहीं कर पारा मैं अजार हूं अमार हूं त्री नौला का गाश्वा में हूं मैं ता पल चाली हूं कि मर्यों मत्री के मेना कर पारिता पर भी नहीं मार सेकता पर तू वच्छनिया विश्णू उपरसे अखास भाने करता है कि तेञ़ की काश्व मुद्र मेरा बत्तनेगा वे मुध विश्णू यह नहीं चालता कि मैं तेखी की आज्व संतारा मो इस ध पर क्या है इनका प्रभाव क्रिष्ण पर बढ़ेगा करता ही नहीं। महावारत का पर सूत्र था किया नपर्ष का उद्धा। गीता का ज्यान देकर क्रिष्ण ने किया मनश्य जीवन का उद्धा। तो अब बुलाते हैं आगली ए की छात्रा खुशी को जो श्री गृष्ण का पादल निफा रही। संतालों के भविष्ण को सुख से बढ़ने का प्रहत्र करना यहीं हर मादा पिता का प्रधम करताव्य होता है। उनके भविष्ण की सुख की ओजना करने से महत्वर अधिक और भो भी क्या सकता है। माता-पिता के दिये हुए अर्च्छे या बुरे संसकार। संसकार और शिक्षा से बनता है मनुश्य का चरित्र। अर्थार जो माता पिता अपनी संतानों का जैसा चरित्र बनाते हैं वैसा ये बनता है उनका पविश्य किन्तु फिर भी अधिकतर माता पिता अपनी संतानों का पविश्य सुरक्षित करने की चिंता में उनके चरित्र निर्मान का तारे भूल ही जाते हैं किन्तु फिर भी अधिकतर माता पिता अपने संदानों का जैसा दिर्मान करते हैं, उनकी प्रशस्ती समस्त संसार करता है, स्वेव विचाल कीजेगा आप सभी ने क्रिष्ण को अर्जुन को उप्रेश देते हुए दरूस नहीं, पर आज आपने क्रिष्ण का एक नया स्पर्ण देखा, देखा आपने, वे बच्चों के संसकारों के खिर्णी चिलता करते हैं सागी को बना आधार, जीवन पर किया औरों का उधार, जी हाँ दोस्तों, ऐसे ही महार लोगों से भरा हुए हैं अमारे इतिहास, जिनोंने समाज सुधार का किया आजीवन प्रयास आजी समाज की स्थापना करें, किया धर्म शिक्षा का प्रजा है, स्वामी द्यानन ने दिया आजी समाज को नया आपकार, अब बुलाते हैं कक्षा आजी आई के छादर आरों बत्रा को, जो आजी समाज के संथापक स्थापक स्वामी द्यानन जी की भूमिगरी भारे हैं दुनिया को अपना सर्वशेश दीजे और आपके पास सर्वशेश डौट कर आएगा प्रशंसा एक ऐसा हत्यार है जिससे शत्रू को भी मित्र बनाया जा सकता है काम करने से पहले सोचना बुद्धी मानी काम करते समय सोचना सकता और काम करने के बाद सोचना मूलता वोई वस्तु तभी मूल्यवान होती है जब उस वस्तु का मूल्य स्वयम के लिए मूल्यवान है आप सब कहते हैं मैं अपने विचारों में सरल हूँ पर मैं सरल नहीं मैं सफश्ट हूँ पोई व्यक्ति तभी अज्ञानी होता है जो स्वयंग अज्ञानी बने हैना चाहे क्रोध, द्वेश, हिंसा जैसी अन्य गुराईयों को समाथ से दूर भगाई ले और मानद जीमन को सफल बनाई ले और हाँ, याद रखे, विद्या हमारा अस्त्र है, धर्म हमारा रत है, सत्य हमारा सार्थी है और भक्ति उसरत के गोड़े है क्या उच्छी निचार कर शिक्षा का प्रचार, बने स्वतर्तुता से नानी, स्वामी श्रदानन सहस्वदी, स्वयंग बने सम्यास स्वामी श्रदानन जी के पादन निधाने आ रहे है, आगरी जी के छादर गौरिश अच्छे लोग, पैदा ही अच्छे होते हैं, ये मैंने किसी दमाने में बोला साथ इसका मतलब क्या है अब सब लोग के लिए, यही ना कि जिसके पास धन है वैसा बलता पराप करता है, नहीं, ऐसर नहीं है, जो मन से अच्छा हो, वो अपनी जिन्दगी खुशलता पूरोग जीता है, मेरी आदे से जादा जिन्दगी अंधेरे में भी थी, चाहरोशनी की किरन भी थी उस सम्मित मैंने हाद महांँ और मेरे परिवार आदे साथ छोड़ दिया, धन्य द्यानन जिसके घर्षन मेरी जिन्दगी के अंधेरे को उजाले में बदल दिया, आगी मैं आप सब से सर यही है ना चाहूँगा, कि अच्छे लोग वे नहीं, जो धनी हो, अच साथा जीवन उच विचार जहीता देंके जीवन का साथ अब पुलाते हैं आठी जे के छादी दिव्यों कुटा को जो आरे समाज एक प्रभुप नेता एवां शिक्षा में मांका हनसाज जी की गुमिना निफा रहे हैं कहने में तो संसार में सम्राट बड़ा है और सुकी धंद्वाल लेकिन सबसे बड़ा वही है जग में जो होता पलिदान है हे इश्वर मुझे शक्ती दो मैं इन पंधियों को साथक करपाँ महरिश बयानम के स्वपन को फुगा करपाँ वैदिक शिक्षा के प्रसार को कन्या शिक्षा की चहा को योग प्रनायाम के प्रचार की कमन्ना को फुगा करपाँ अभिद्या अज्ञ्यान और को भगा कि यार में एक शिक्षा संस्थान मनां जहां आधूनिक और प्राचीन शिक्षा का संगम योग प्रणयां हवर्ण यग्यन दयानंत एंगलो वेथे हां ये नाम सही रहे है अपने साथियों गुरुदत नाला लाजपर प्राय पिहारी लाल के नाम से परमर्श करता है दयानंत और योग वेदिक संस्का नाम सही रहे है बोलो महरीशी दयानत की जह बोलो वेदिक धर्व की जह वतन तो अज़ाद करने के ये हस्ते हस्ते जो हो गए खुद बान और उगी आजादे खाते दे गए अपने प्राय अब हम बुलाएं कुछ प्रसिद और महादेश भक्तों को जिन्होंने भाय कुछ अदर्द करने में अपने प्राय ज्यांतिये सर्परोशी की तमन्ना अब अमारे दिल में हैं देखना है सोर कित्ता बाजुएं कातिल में हैं जी हार दोस्तों मैं बात कर रहूं वहां देश भक्त सिंगी जिनकी भूमी का निपाने आ रहे हैं आज़वी एक जशादिक खुशाद इंकलाब जिन्दावार राग का हरे कर्ण मेरी घर्पी से गतिमान है मैं बगत सिंग एक ऐसा पागल हूँ जो जेल में वी आजार है यति पहरों को सुनाना है तो आवास को बुलंग होना होगा जब हमने बंग गिराया तो हमारे धैं किसी को मारना नहीं था हमने अंग्रे से वह भारत चोलना चाहिए और उसे आज़ाद करना चाहिए सिल्गी हो होट अपने हर जुप चुप चुप सहते हो कायरों सी जिंदगी है कोले में चुप चुप रोते हो चाया हुआ धना अंधेरा तो क्या एक जुग्रू भी रौशनी कर जाता है सूरज की तरह नवन प आजाद रहेंगे आजाद थे आजाद रहेंगे अब मैंन्देश करती हैं तक्षा आजवेश्मा चाहिए जोने चंदर शेकर आजाद का बात्र दे दे हैं और अधर पमांशा की दिश्मन की नहीं हैं, और करते रहेंगे हम अजद हैं और ही रहेंगे जिसके लोग में रोज नहीं उसका खूर नहीं पानी है और जिसकी जवानी ने देश के लेकाम नहीं उसकी जवानी विब्यकार है हम लोग ने अपने वारत गुम्मी के ये अपना खूर प्रदान किया है और हम अंग्रेगा को वारत से दूर भाग करेंगे वारत मातागी जे इनकलाव सिताबाद जे हिर्द लिख रहा था वो अंजाब जिसका कल आगाज आएगा लहू का हर करपना इनकलाब लाएगा तो आएगे आमन करते हैं आठवी सी के छादर सिधार को जो रापन साथ दिसमिन का पादर निभारे धन्य है दयानल जिसने आपने मुझे बुरे कामों से कुछ चुड़ा कर आजादी के नशे में बदर दिया आरे समाज की जाए आरे समाज की जाए मुझे पंको मत कहिए बड़ा अफसोस होता है अदारत यादत से हम यहां तशरीफ लाए हैं पलत देते हैं मौझे हबार सकते हैं